हाय गाइस, मेरा नाम है प्रीति और आप सभी का Pihu Prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज का video का टॉपिक होगा कि बच्चे जब लूज मोशन करने लगते हैं तो क्या करें हम। आज का video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत मायने रखता है। चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं कि लूज मोशन और diarrhoea बच्चों को कैसे होता है। शुरुआती दौर में जब बच्चा छः महीने का होता है, जब वो सॉलिड फूड चालू कर लेता है, तब कुछ कुछ ऐसे जो फूड होते हैं वो बच्चे को हज़म नहीं होते, इस वजह से diarrhoea शुरू हो जाता है, लूज मोशन करता है बच्चा। या फिर हम बहुत ज़्यादा खिला देते हैं बच्चे को, जो बच्चा उसका हज़म नहीं कर पाता है, क्योंकि बच्चा छः महीने से तो माँ का दूध या फार्मूला मिल्क ले रहा था और अचानक से उसे अलग अलग सॉलिड्स चालू हो जाए तो उसके वजह से भी लूज़ मोशन चालू हो जाते हैं बच्चे को। और दूसरा रीज़न ये है कि जब बच्चे के दांत आते रहते हैं तो बच्चे को बहुत सारे इरिटेशन होता है, वो कुछ भी चबाने की कोशिश करता है, मतलब कि जैसे कि कुछ भी मिले वो मुंह में डाल लेता है, तो उस रीज़न के वजह से भी लूज मोशन होना स्वाभाविक है। या फिर किसी किसी बच्चे को अंगूठा चूसने की आदत होती है और वो उसके वजह से भी लूज मोशन होता है। इसलिए दांत निकलते समय बहुत बहुत साफ़ सफाई की ज़रूरत होती है, क्योंकि बच्चा कुछ भी तो डाल सकता ही है मुंह में, सब उसके मुंह से ही होके निकलने की कोशिश करता है। मतलब कि उस वो कोई किसी भी बच्चे को आपने देखा होगा कि वो कुछ भी लेगा, कोई भी खिलौना सबसे पहले वो मुंह में ही डालता है। तो जितना आप हो सके उसकी उतनी साफ़ सफाई रखें। तीसरा रीज़न ये है कि कोई कोई माँ एक गाय का दूध देती है और उसे भी वो एकदम जैसे हम पीते हैं वैसे दे देती है, तो उसके वजह से भी बच्चे का जो पेट है वो ख़राब हो जाता है। अगर आपको गाय का दूध देना है तो 25% गाय का दूध होना चाहिए और 75% पानी होना चाहिए, और पानी भी 20 मिनट्स बॉईल करने के बाद ही देना है आपको। और सेकंड थिंग, अगर हम कोई कोई माँ फार्मूला मिल्क ही दे रही है तो पानी को भी 20 मिनट बॉईल नहीं करती है, इसी वजह से बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है और वो लूज मोशन करना चालू कर देता है। बच्चे के शुरुआती एक साल के दौरान में ये तीन चीज़ें बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जिसकी वजह से बच्चा लूज़ मोशन कर सकता है।
अब चलिए जानते हैं अगर आपके बच्चे को लूज मोशन या फिर diarrhoea हो चुका है तो क्या करें। अगर आपका बच्चा तीन महीने से छोटा है तो कोई भी होम रेमेडी इस्तेमाल मत कीजिएगा। आप फटाफट से डॉक्टर के पास लेके जाए और डॉक्टरी इलाज करवाए। अगर आपका बेटा मतलब बेटा या बेटी छः महीने से ज़्यादा है तो आपको क्या करना है, चलिए जानते हैं। अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर है तो अगर वो उसको लूज मोशन या फिर diarrhoea हो रहा है तो घर में आप सभी के नटमेट तो होगा ही, वो फटाफट से घीस कर चटा दीजिए। उससे ये होगा कि जो जुलाब हो रहा है ना बच्चे को, वो जल्दी से जल्दी कम हो जाएगा। दूसरी चीज़, लूज मोशन में बहुत सारा पानी चली जाता है तो उस वजह से शरीर के अंदर पानी की कमी हो जाती है। आपको ये ओ आर एस का घोल है जो है बच्चे को थोड़े थोड़े देर में देते रहना है। ओ आर एस जो है पानी का जो बच्चे के शरीर में कम हो जाता है उसे वापस लाने की कोशिश करता है और जब बच्चा जुलाब करे तुरंत ओ आर एस का घोल उसे पिला दे। और ओ आर एस का घोल हमें कितना पिलाना है, मतलब कि आपका बच्चा अगर दस किलो का है होगा तो पचास एम एल उसे उस टाइम पे ओ आर एस पिलाना है। जब पहला पॉटी मतलब कि जुलाब करे ओ आर एस का घोल पिला दे। इससे ये होगा कि जितना पानी उसने मतलब कि वेस्ट हुआ है उतना पानी उसके शरीर में वापस आ जाएगा, या उसके शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। और दूसरा ओ आर एस के बदले आप नारियल पानी भी दे सकते हैं। नारियल पानी जो है वो मम्मी के दूध के बाद सबसे बेस्ट माना जाता है। और इसके साथ साथ आप पानी भी दे सकते हैं, पानी भी बहुत अच्छा करता है। थोड़े थोड़े देर में दो दो चम्मच पानी देते रहे। और अब चलिए डाइट की बात कर लेते हैं। डाइट में आपको बच्चे को दही देना है। दही बहुत अच्छा बैक्टीरिया मतलब कि गुड बैक्टीरिया होते हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से पेट जो ख़राब हुआ होता है उसमें आराम मिलता है। पेट में अलग सी जलन होती है, देखो जुलाब होने के टाइम पे कैसी अलग सी जलन होती है, उसे वो ठंडा करने की कोशिश करता है दही। अगर आप गाय का दूध दे रहे हो तो उसे बिल्कुल भी ना दे। आप जितना हो सके माँ का ही दूध पिलाए, फार्मूला मिल्क भी ना दे उसे। जितना हो सके अगर बच्चा छोटा है तो माँ का ही दूध दे। और उसके बदले आप दाल का पानी दे सकते हैं, चावल का पानी दे सकते हैं, दाल चावल की मूंग दाल की खिचड़ी दे सकते हैं, मूंग दाल चावल की खिचड़ी। और आप ना क्या नाम है, साबूदाने का जो पानी होता है, मतलब कि साबूदाना एकदम अच्छी तरह से बॉईल करने के बाद वो दे सकते हैं। और आलारोट भी दे सकते हैं। इस, ये सब चीज़ों से जो है संडास बांधने में मदद होता है और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। आपको चाहिए तो ये सारे रेसिपी कैसे बनाते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगी। इसके साथ साथ आप केला भी दे सकते हैं और तीन चार दिन के बाद से अनार का जूस दे सकते हैं। तुरंत अनार का जूस मत दीजिएगा। और एक और चीज़, दही और कोई भी फ्रूट तीन बजे से पहले दीजिएगा बच्चे को, तीन बजे के बाद मत दीजिएगा। और ये सब चीज़ों के साथ साथ ओ आर एस का घोल कंपलसरी देना है। और इसके साथ साथ आपको एक बार डॉक्टर को भी दिखाना है और डॉक्टर से सलाह लेनी है, दवाइयाँ लेनी है आपको। ये तो हुआ हम कौन कौन सी चीज़ें घर पर कर सकते हैं बच्चे के साथ। अब जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसमें हम घर पर रुक ही नहीं सकते, इमीडिएटली डॉक्टर के पास लेके जाना है और उसका इलाज करवाना है बच्चे का। चलिए जानते हैं आपको डॉक्टर के पास इमीडिएटली कब लेके जाना है। पहला, जब आपके baby लूज मोशन के साथ साथ बहुत ज़्यादा बुखार आ जाए, हंड्रेड डिग्री के पार चली जाए, तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर के पास लेके जाना है और डॉक्टरी इलाज करवानी है। और दूसरा है कि आपका बे, baby में के मतलब कि जो लूज मोशन हो रहा है उसमें ब्लड आए या फिर वो काला हो दिखने लगे, जो लूज मोशन है वो काला दिखने लगे या ग्रीनिश दिखने लगे, तो आपको लेके जाना है इमीडिएटली डॉक्टर के पास। और तीसरी कंडीशन, जब लूज मोशन के साथ साथ बच्चा बहुत सारा उल्टी करने लगे तो आपको डॉक्टर के पास लेके जाना है। और चौथी, जब बच्चा लूज मोशन होने के बाद बच्चा एकदम पस्त हो जाते हैं, कोई मूवमेंट नहीं कर रहा, एकदम शांत बेजान सा है हो जाए और आंखें इस तरह से इस तरह से घुमाने लगे, इसका मतलब है कि उसे इमीडिएटली डॉक्टरी सहायता की ज़रूरत है। तो आप बिल्कुल भी घर में ना रहे, लेके जाए तुरंत के तुरंत डॉक्टर के पास। बस यही सब चीज़ें हैं आज के लिए। आप होप सो आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। चलिए बाय। और अगर आपको कोई और वीडियोस चाहिए baby से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं उस उस टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बना दूंगी। चलिए बाय।